रामकृष्ण परमहंस एक अद्भुत संत थे। उन्हें संत कहना गलत है क्योंकि वह परमहंस थे। हिंदू धर्म में परमहंस की उपाधि उसे दी जाती है जो समाधि की अंतिम अवस्था में होता है। रामकृष्ण परमहंस ने दुनिया के सभी धर्मों के अनुसार साधना करके उस परम तत्व को महसूस किया था। उनमें कई तरह की सिद्धियाँ थीं, लेकिन वे सिद्धियों के पार चले गए थे। उन्होंने विवेकानंद को अपना शिष्य बनाया, जो बुद्धि और तर्क में जीतने वाला बालक था। रामकृष्ण परमहंस ने विवेकानंद के हर प्रश्न का समाधान कर उनकी बुद्धि को भक्ति में बदल दिया था। यहाँ प्रस्तुत है रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद के बीच हुए एक अद्भुत संवाद। फर्स्ट, स्वामी विवेकानंद, मैं समय नहीं निकाल पाता, जीवन आपाधापी से भर गया है। रामकृष्ण परमहंस, गतिविधियाँ तुम्हें घेरे रखती हैं, लेकिन उत्पादकता आज़ाद करती है। सेकंड, स्वामी विवेकानंद, आज इत, जित, जीवन जितना जटिल क्यों हो गया है? रामकृष्ण परमहंस, जीवन का विश्लेषण करना बंद कर दो, यह इसे जटिल बना देता है, जीवन को सिर्फ जियो। थर्ड, स्वामी विवेकानंद, फिर हम हमेशा दुखी क्यों रहते हैं? रामकृष्ण परमहंस, परेशान होना तुम्हारी आदत बन गई है, इसी वजह से तुम खुश नहीं रह पाते। फोर्थ, स्वामी विवेकानंद, अच्छे लोग हमेशा दुख क्यों पाते हैं? रामकृष्ण परमहंस, हीरा रगड़ने जाने पर भी चमकता है, सोने को शुद्ध होने के लिए आग में तपना पड़ता है। अच्छे लोग दुख नहीं पाते बल्कि परीक्षाओं से गुजरते हैं। इस अनुभव से उनका जीवन बेहतर होता है, बेकार नहीं होता। फिफ्थ, स्वामी विवेकानंद, आपका मतलब क्या है कि ऐसा अनुभव उपयोगी होता है? रामकृष्ण परमहंस, हाँ, हर लिहाज से अनुभव एक कठोर शिक्षक की तरह है। पहले वह परीक्षा लेता है और फिर सीख देता है। सिक्स्थ, स्वामी विवेकानंद, समस्याओं से घिरे रहने के कारण हम जान ही नहीं पाते कि किधर जा रहे हैं। रामकृष्ण परमहंस, अगर तुम अपने बाहर झांकोगे तो जान नहीं पाओगे कि कहाँ जा रहे हो। अपने भीतर झांकोगे, आंखें दृष्टि देती हैं, हृदय राह दिखाता है। सेवेंथ, स्वामी विवेकानंद, क्या असफलता सही राह पर चलने से ज़्यादा कष्टकारी है? रामकृष्ण परमहंस, सफलता वह पैमाना है जो दूसरे लोग तय करते हैं, संतुष्टि का पैमाना तुम खुद तय करते हो। एट्थ, स्वामी विवेकानंद, कठिन समय में कोई अपना उत्साह कैसे बनाए रख सकता है?
रामकृष्ण परमहंस, हमेशा इस बात पर ध्यान दो कि तुम अब तक कितना चल पाए, बजाय इसके कि अभी और कितना चलना बाकी है। जो कुछ पाया है हमेशा उसे गिनो, जो हासिल ना हो सका उसे नहीं गिनो। नाइन्थ, स्वामी विवेकानंद, लोगों की कौन सी बात आपको हैरान करती है? रामकृष्ण परमहंस, जब भी वे कष्ट में होते हैं तो पूछते हैं, मैं ही क्यों? जब वे खुशियों में डूबे रहते हैं तो कभी नहीं सोचते, मैं ही क्यों? टेंथ, स्वामी विवेकानंद, मैं अपने जीवन से सर्वोत्तम कैसे हासिल कर सकता हूँ? रामकृष्ण परमहंस, बिना किसी अफसोस के अपने अतीत का सामना करो, पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने वर्तमान को संभालो, निडर होकर अपने भविष्य की तैयारी करो। इलेवेंथ, स्वामी विवेकानंद, एक आखिरी सवाल, कभी-कभी मुझे लगता है कि मेरी प्रार्थनाएँ बेकार जा रही हैं। रामकृष्ण परमहंस, कोई भी प्रार्थना बेकार नहीं जाती, अपनी आस्था बनाए रखो और डर को परे रखो। जीवन एक रहस्य है जिसे तुम्हें खोजना है, यह कोई समस्या नहीं जिसे तुम्हें सुलझाना है। मेरा विश्वास करो, अगर तुम यह जान जाओ कि जीवन कैसे है तो जीवन सचमुच बेहद आश्चर्यजनक है।